और मैं यहां पे आपको रेकोमेंड करूंगा थ्री एक्सेंशन जो की फ्री है लेट में ज़स्ट सूई इस रेपिड जनल क्वालिटी चेक दन यू है इस एक्साइशन जनल रंकिंग गुगल स्कॉलर अधर वन इस गुगल स्कॉलर पीड आप आओ यहां पे आप देखो जब मैंने यह एक्सेंशन एड कर दिया है जनल रंकिंग कैसे आ रहा है Q1, Q2, Q3 and Q4 मेरा जितना ही पॉब्लिकेशन है वो डिवाइट कर रहा है परसंटेश पॉब्लिकेशन देट अल दोस पॉब्लिकेशन कौन सा Q1 पे है कौन सा Q2 पे है अल दाट आप लेलो जैसे कि मैंने यह टॉपिक लिया है and for that you will get literature जहां पे कि आपको ease होगा और आप help ले सकते हो और in decision making particularly कौन सा journal को कौन सा paper को आपको consider करना है for your research work क्योंकि quality parameter is again you know necessary right and moreover another feature that PDF reader Google scholar का जो PDF reader है अगर मैं यह document को यहां पे open करता हूँ जहां पे PDF लिखा है side of that you know document यहां पे आप देखो यह खुल गया and यहां पे AI outline generate हो जाता है for this so it will be easy to move out you know उस particular section पे जाने के लिए यहां पे आप select कर सकते हो यहां पे यह mark रहेगा जो यह highlight कर रहा है कौन सा section हो है and यह help करेगा आप उसी you know google scholar पे रहे के भी कोई document अगर आप पढ़ना चाहते हो वह आप कर सकते हो try it out this three extension जो कि free है and I normally use them for my research work as well thank you